हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. तो दोस्तों देख सकते हैं मैं आज आपके पास लाया हूँ ट्रिमर। तो इस तरह का ट्रिमर आपके घर पे पड़ा रहता होगा। इस वीडियो में आज मैं इसको रिपेयर करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि इसे कैसे रिपेयर करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास एक नोवा का ट्रिमर है और ये बहुत ही पुराना है। तो ये रहा इसका चार्जर। तो चार्जर का जो पॉइंट देख सकते हैं, ये एसी चार्जर है, मतलब इसका सर्किट जो है अंदर ही है, बाहर कोई जो है एडेप्टर वगैरह नहीं है। इसमें डायरेक्ट जो है एसी का सप्लाई होता है। तो देखिए एसी का सप्लाई देते ही यहाँ पे एलईडी जो है वो जल रहा है, लेकिन हमारा ट्रिमर जो है वो चल नहीं रहा। देखिए हमारा जो ट्रिमर है वो चल नहीं रहा है, मतलब इसमें कोई प्रॉब्लम है। तो चलिए दोस्तों इसे ठीक करते हैं। तो देख सकते हैं इसको पहले आपको चेक करना होगा दोस्तों। यहाँ पे हमारा जो बैटरी है पहले पहले इसे चेक करेंगे।
जो बैटरी है ये
जो है I N C D का बैटरी है और यहाँ पे देखिए डबल ए छः सौ एम एच और वन पॉइंट टू वोल्ट का बैटरी है, ठीक है। तो पहले हम यहाँ पे जो है बैटरी को चेक करेंगे। कभी-कभी जो होता है बैटरी में प्रॉब्लम होता है दोस्तों, और ये जो बैटरी है ये मार्केट में आसानी से आपको नहीं मिलता। तो देखिए इस तरह का बैटरी होता है, I N C D का बैटरी आपको ऑनलाइन में मिल जाता है इसे। तो यहाँ पे पहले हम चेक करेंगे इसका वोल्टेज कितना है। तो यहाँ पे हम प्रॉब लगाएंगे, दूसरा प्रॉब यहाँ पे लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे 9.3 वोल्ट है, ठीक है। मतलब यहाँ पे 1.24 वोल्ट होना चाहिए, यहाँ पे 9.3 वोल्ट है, फिर भी ये जो है ठीक से चार्ज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसमें हम जो है दूसरा बैटरी लगा के देखेंगे। तो इसे साइड में रखते हैं। तो उसके बदले दोस्तों हम एक नया बैटरी लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये डबल ए का है और सात सौ एम एच का है, और ये देखिए ये डबल ए का है, छः सौ एम एच का है। तो इसमें भी आपका जो है 1.2 वोल्ट आना चाहिए। तो नॉर्मल से आपको एक बार जो है दिखा देते हैं। तो यहाँ पे प्रॉब लगाते हैं और यहाँ पे देखिए 1.14 वोल्ट है, ठीक है। तो मतलब जो है ये नॉर्मल वोल्टेज से भी करीब है। तो इसे तो कुछ देर जो है चार्ज देते हैं। तो यहाँ पे चार्जिंग का प्लग लगाता ही देखिए हमारा जो एलईडी है वो जल रहा है। थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे, लगभग पाँच से सात सेकंड के लिए, क्योंकि इसमें जो नॉर्मल वोल्टेज है वो आना चाहिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इसका जो नॉर्मल वोल्टेज है वो आ जाता है, क्योंकि ये जो है ये बहुत ही जल्दी चार्ज हो जाता है, छोटा सा बैटरी है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे 1.32 वोल्ट आ गया है, ठीक है। मतलब ये बैटरी जो है ये अच्छा है। तो अब हम यहाँ पे जो है इसका स्विच ऑन करके देखेंगे। तो देखिए ये नहीं चल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों पहले हम यहाँ पे एक और चीज़ चेक करेंगे, वो है इसका वोल्टेज। यहाँ पे कितना वोल्टेज आ रहा है चार्जिंग पे लगाने पर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पहले जो है बैटरी को यहाँ पे खोल लेना है, साइड में रखते हैं। तो यहाँ पे सिंपल से आपको चार्जिंग का जो प्लग है उसे लगाना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये जो है इसका एलईडी जल रहा है, देखिए यहाँ पे एलईडी जल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने 20 वोल्ट डीसी पे रखा है। 20 वोल्ट डीसी पे रखने के बाद आपको यहाँ पे इसका वोल्टेज जो है वो चेक करना है। तो यहाँ पे रेड प्रॉब लगाएंगे अच्छे से और यहाँ पे ब्लैक। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इसका वोल्टेज जो है वो शो कर रहा है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे One point one eight volt show कर रहा है। लेकिन दोस्तों ये जो वोल्टेज है ये बहुत ही कम वोल्टेज है, मतलब इसमें प्रॉब्लम है, ठीक है। तो पहले यहाँ पे आपको जो चार्जिंग का प्लग है इसे खोलना होगा, तो उसके बाद यहाँ पे इसका ऊपर का जो हेड है इसे ओपन करना होगा, ठीक है। तो इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका हेड जो है ओपन हो जाता है। और देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा जो है मैला जम गया है, इसे भी साफ़ करेंगे। तो पहले हम यहाँ पे इसे ओपन करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक छोटा सा स्क्रू दिया हुआ है, तो इसे खोल लेते हैं। तो यहाँ पे सिंगल सेल बैटरी है दोस्तों। यहाँ पे नट खोलने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं दो नट है यहाँ पे, जो ये क्लिप लगा हुआ है इसके साथ, इसे भी आपको खोलना है। तो यहाँ पे दोनों जो है ये नट खोल लेना है, नहीं तो आप इसे जो है पूरी तरह से नहीं खोल पाओगे। तो देखिए यहाँ पे दो नट लगा हुआ है, क्योंकि ये दूसरा जो क्लिप है मतलब दूसरा का बॉडी का पार्ट है उसमें ये असेंबल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो ये पूरा जो ट्रिमर है ये ओपन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको धीरे धीरे जो है इसे पूरी तरह से खोल लेना है। यहाँ पे जो है इसका सर्किट लगा हुआ है और ये रहा इसका चार्जिंग का पोर्ट। तो यहाँ पे देख सकते हैं मोटर भी इसके साथ लगा हुआ है और ये रहा इसका स्विच, ठीक है। ये रहा इसका स्विच दोस्तों। और इस स्विच का देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्शन जो है इसका कनेक्टर है, जो यहाँ पे दोनों का जो पत्ती है इसके साथ कनेक्ट होता है। तो यहाँ पे ये इसको स्विच है। तो देख सकते हैं दोस्तों ये रहा इसका चार्जिंग मॉड्यूल। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है दोस्तों, देख सकते हैं बहुत ही सिंपल सा है। लिथियम आयन बैटरी से जो है इसका मोटर को चेक करूंगा। तो यहाँ पे देखना है कि मोटर चल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे दोनों जो वायर है आपको लगाना है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक वायर और दूसरा वायर जो है यहाँ पे लगाना है। तो यहाँ पे अगर मोटर अगर आपका ठीक होगा तो चलेगा, अगर ठीक नहीं होगा तो नहीं चलेगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका मोटर जो है वो अच्छे से रन कर रहा है, ठीक है। इसका जो चार्जिंग का पोर्ट है वो निकाल दिया है और यहाँ पे देखिए आपको दिखा देते हैं। तो ये वाला हमारा बैटरी का पॉजिटिव है और ये वाला नेगेटिव है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पॉजिटिव जो वायर है वो यहाँ से होकर यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो ये वाला पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव जो ये है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये रेड वाला वायर पहले हम जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा पॉजिटिव वायर, तो यहाँ पे हम पॉजिटिव पहले जोड़ देंगे, क्योंकि ये जो पॉजिटिव वायर है इसके हिसाब से ही हम जो है इसका वायरिंग करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे पॉजिटिव वायर मैंने जोड़ दिया है, ठीक है। तो इसके बाद आते हैं नेगेटिव वायर। तो ये रहा इसका नेगेटिव जो है बैटरी का कनेक्शन। तो यहाँ पे नेगेटिव वायर, तो ये वाला है नेगेटिव वायर, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस नेगेटिव वायर, वायर को जो है जोड़ देंगे। तो यहाँ पे हम नेगेटिव वायर जस्ट यहाँ पे जो है जोड़ देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने नेगेटिव जो वायर है वो जोड़ दिया, ठीक है। अब हम यहाँ पे जब भी 5 वोल्ट का मोबाइल का चार्जर लगाएंगे तो ये चलेगा। यहाँ पे जितना भी कंपोनेंट है आपको यहाँ पे जो है जो है इसका कंपोनेंट आपको हटा देना है, क्योंकि इसका जो ज़रूरत अब नहीं है हमें। तो यहाँ पे जितना भी कंपोनेंट है, जितना भी आपका जो है ट्रांजिस्टर होगा, रजिस्टर होगा, वो उसे आपको हटा देना है। तो यहाँ पे हम जितना भी आपका कंपोनेंट है उसे हटा दे रहा है, तो इसका ज़रूरत अभी नहीं है।
और आपका जो, अगर आपका ये काम पे लगेगा तो आप इसे जो है डिसोल्डर भी कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी इस, ये जो चीज़ होता है, तो कभी-कभी ये जो चीज़ होता है दोस्तों आपका दूसरा जो electronics का काम है उस पर आ जाता है। तो यहाँ पे जितना भी पॉइंट था वो मैंने क्लियर कर दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पे जो है इसका चार्जिंग पॉइंट में बैटरी का ये वाला पोर्शन, मतलब चार्जिंग का पोर्शन एक बार लगा के चेक करके देखेंगे कि ये वाकई में जो है काम कर रहा है कि नहीं। अगर काम करेगा तो ये अच्छा है। तो यहाँ पे जो है टच करने पे तो देख सकते हैं दोस्तों ये काम कर रहा है, ठीक है। मैंने यहाँ पे नेगेटिव वायर जो है ब्लू कलर का यहाँ पे जोड़ा है और रेड वायर देख सकते हैं, ये दूसरा जो रेड वायर है, रेड वायर जो है आपको जोड़ना है, तो रेड वायर यहाँ पे जोड़ना है। तो सिंपल से आपको यहाँ पे देख सकते हैं छोटा सा जो यहाँ पे जो यहाँ पे ये जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट जहाँ पे यहाँ पे पॉजिटिव पे आता है, तो पॉजिटिव के यहाँ पर आपको एक डायोड लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल से आपको एक डायोड लगा देना है, क्योंकि डायोड जो है वो पावर को जो है रिवर्स नहीं करता है। तो यहाँ पे मैंने एक डायोड जो है लगा दिया है, ठीक है। डायोड लगाने के बाद ही आपको यहाँ पे ये जो है देख सकते हैं रेड कलर का जो हमारा वायर है जो हमारा चार्जर से आता है उसे आपको जोड़ना है, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है। तो यहाँ पे इसे जोड़ने से क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे अगर आप ये जोड़ोगे तो आपका वोल्टेज भी लिमिट हो जाएगा, मतलब यहाँ पे जो 5 वोल्ट आता है वो 4.5 वोल्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो एलईडी लगा हुआ है इसका पॉजिटिव वाला ये वाला है, ये वाला हमारा पॉजिटिव है और ये वाला जो है नेगेटिव है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो यहाँ पे देख सकते हैं नेगेटिव वाला साइड है, मतलब ये वाला साइड, तो यहाँ पे नेगेटिव में मैं रेड वायर इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप चाहे तो इसमें ब्लैक वायर ही इस्तेमाल करना। तो देखिए यहाँ पे नेगेटिव में मैंने जो है रेड वायर जोड़ दिया है, ठीक है। नेगेटिव वायर जो है यहाँ पे जोड़ेंगे तो देख सकते हैं ये नेगेटिव पॉइंट है जो डायरेक्ट जो है हमारा चार्जर और बैटरी में जो है कनेक्ट होगा। तो यहाँ पे मैंने नेगेटिव वायर जोड़ दिया, ठीक है। पॉजिटिव जो वायर है यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पॉजिटिव वायर है, मतलब पॉजिटिव जो हमारा रजिस्टर जो लगा हुआ है, रजिस्टर के साथ हम एक छोटा सा वायर जोड़ेंगे यहाँ पे। तो सिंपल सा आपको यहाँ पे रजिस्टर के साथ एक वायर जोड़ना है। तो यहाँ पे रजिस्टर के साथ वायर जोड़ने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं डायोड जो है, डायोड के ऊपर या आपका जो यहाँ पे देख सकते हैं जॉइंट है, मतलब डायोड के यहाँ पे जो जॉइंट है, मतलब यहाँ पे जो आपका कनेक्टर है या आपका डायोड के जो ये वाला पोर्शन है, यहाँ पे आपको जो है ये रेड वाला वायर जोड़ना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे रेड वाला वायर जो है डायोड के ऊपर जोड़ दिया है। इसका एलईडी जो है इस्तेमाल किया है और बाकी कुछ नहीं इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो यहाँ पे चार्जिंग का पॉइंट से आता है तो डायोड में होके ही आपका जो बैटरी में है वो जाएगा, ठीक है। मोटर को अच्छे से जो है यहाँ पे सेट कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो डायोड है उसे आपको इस तरह से सेट करना है ताकि दूसरे के साथ जो है टच ना हो और यहाँ पे आपका कनेक्टर यहाँ पे लग जाएगा, ठीक। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका जो वायर था देख सकते हैं इलेक्ट्रिक वाला, उसे काटना है। तो यहाँ पे आपको जो है इसे काट लेना है। तो दोस्तों मैंने आपको सिर्फ दिखाने के लिए इस तरह का यूएसबी पोर्ट जो है मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो आपको यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव जो है देख के लगाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला साइड जो है पॉजिटिव होता है, तो ये वाला साइड नेगेटिव होता है। तो यहाँ पे सिंपल से आपको पॉजिटिव और नेगेटिव जो पॉइंट है इसे जोड़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये दोनों पॉइंट जो है अच्छे से यहाँ पे जोड़ दिया है, ठीक है। तो ये अब चलने के लिए रेडी है। ये रहा हमारा मोबाइल का चार्जर, तो देख सकते हैं इसे हम चार्जिंग पे जो है लगा देते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे चार्ज पे लगा दिया है और यहाँ पे आपका पावर बैंक भी यूज़ कर सकते हैं, मोबाइल का चार्जर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी ये चार्ज हो रहा है, तो यहाँ पे इसे खोल देते हैं। तो देखिए अभी ये चल रहा है, बहुत ही अच्छे से चल रहा है। अगर आप चाहे तो यहाँ पे ये लगाकर भी इसे भी चालू कर सकते हैं। तो देखिए ये ज़्यादा स्पीड से चलेगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।